Hello students, next हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 15। क्या कह रहा है, person write a letter to four of his friend. एक पर्सन है उसने लेटर लिखा है फोर फ्रेंड्स को। He ask each one of them to copy the letter and mail to the four different friend. ठीक है, फिर वो फोर किसी और को करेंगे, ये चेन चलती रहेगी। तो नंबर ऑफ जो लेटर्स हैं आपके पास फॉर्म्स एन जीपी, कैसे, फर्स्ट फोर बंदे को कर रहा है, फिर फोर की पावर टू चल रहा है, और ये सब चलेगा कहाँ तक चलेगा। Find the amount of spend on the postage when eighth set of letter is mailed. ठीक है, ये सब चलता रहेगा इसी तरीके से। ठीक है, assuming that the chain is not broken and the cost है फिफ्टी पैसा ऑफ टू मेल वन लेटर को कॉस्ट करने की कॉस्ट ये है, तो मुझे नंबर ऑफ लेटर्स फाइंड करने हैं कुल मिला के। अगर यहाँ ए का वैल्यू हो जाएगा फोर, आर का वैल्यू भी कितना हो जाएगा आपके पास फोर हो जाएगा। ठीक है, अब आप सम ऑफ एट टर्म निकालो यहाँ पे, when the eighth set of letter is post, कितना हो जाएगा आपके पास, देखो ये हो जाएगा ए, ए का वैल्यू कितना है आपके पास फोर है, आर का वैल्यू है फोर एन माइनस वन यानी four eight minus one divide by कितना हो जाएगा फोर माइनस वन, फोर की power eight minus one upon में थ्री, फोर की पावर एट कितनी हो जाएगी आपके पास, देखो four multiply four multiply four multiply four, four four ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन सिक्सटीन कितना हो गया टू फाइव सिक्स हो गया, यानी कि आपको टू फाइव सिक्स को मल्टीप्लाई कर देना टू फाइव सिक्स से, कितना हो जाएगा ये sixty five five three six. आपको कैलसी यूज नहीं करना है, फिर बता देता हूँ मैं, है ना, कहीं लपक के जो है आप फटाफट सॉल्यूशन निकालने लग रहे हो, ऐसा नहीं करना है आपको भाई। तो आपके पास नंबर ऑफ जो लेटर्स हो गए हैं टोटल वो हो गए हैं four multiply six five five three, six five five three five divide by three, divide हो जाएगा, ये चेक कर लेते हैं, six five eleven, eleven five sixteen, sixteen three nineteen, twenty twenty four हो जाएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री, टू फाइव थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, वन थ्री थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, यानी four multiply twenty one eight four five को आप मल्टीप्लाई कर लो, ट्वेंटी वन एट फोर फाइव को, ट्वेंटी वन एट फोर फाइव को हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं किससे, फोर से, एट्टी सेवन थ्री एटी। ये आपके पास टोटल लेटर्स हैं जो पोस्ट होंगे। अब बोल रहा है कॉस्ट बताओ, amount spend on postage when eighth letter set and fifty पैसा एक का कॉस्ट है ना, तो कॉस्ट ऑफ टोटल लेटर्स क्या आएगा eighty seven three eighty multiply fifty पैसा है, पैसे को रुपीज में डिवाइड करने के लिए फिफ्टी बाई हंड्रेड कर रहे हैं, टू ज़ा टू फोर ज़ा एट, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू नाइन ज़ा एटीन एंड दिस इज जीरो। इतने रुपीज लग जाएंगे लेटर पोस्ट करने के लिए। क्लियर है?